नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Target News चैनल पे। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो आपका रिजल्ट 15 फरवरी को ctet का आना था आखिर क्यों नहीं आया और आगे आपका रिजल्ट कब तक आ सकता है। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, लेकिन अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर आप लोगों को टेट, सुपर टेट और ctet से जुड़ी बिल्कुल सही और सटीक जानकारी दी जाती है। तो चलिए बात करते हैं कल आपका ctet का रिजल्ट क्यों नहीं आया। तो दोस्तों, यहाँ पर जो इस बार ctet का पेपर ऑनलाइन कंप्यूटर पे हुआ, जिससे बहुत सारी मिस्टेक्स हुई। जैसे कि यहाँ पर जो पेपर आया था उसमें क्वेश्चन की प्रॉब्लम थी और ऑफिशियल आंसर की प्रॉब्लम थी और उसके बाद नॉर्मलाइजेशन और फिर बोनस, तो इतने जो सारे प्रोसेस थे वो सभी कंप्लीट नहीं हो पाए, तो इसलिए दोस्तों आपका रिजल्ट घोषित नहीं किया गया। तो अब बात करते हैं कि आपका ctet का रिजल्ट कब तक आ सकता है। तो दोस्तों, आज 16 फरवरी हो गई है और अभी तक आपका रिजल्ट नहीं आया। तो आपका रिजल्ट जो आने का चांस है वो आपका रिजल्ट 18 फरवरी तक आ सकता है। अगर जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और जानकारी के साथ। तो पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।